गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम हमारे एक नए चैप्टर से शुरुआत करते हैं, जिसका नाम है डाइवर्सिटी in living organisms. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है और आपकी डेली लाइफ से भी काफ़ी जुड़ा हुआ है, क्योंकि आप अपने अगल बगल इतनी सारी अलग अलग लिविंग थिंग्स की वैरायटियाँ देखते हैं तो ऑब्वियस है कि वो आपकी डेली लाइफ से जुड़े हुए हैं। ओके, आप अलग अलग तरह के डॉग्स देखते हैं अलग अलग तरह की कैट्स देखते हैं, आप अलग अलग तरह के पेड़ पौधे देखते हैं अलग अलग तरह के लोग देखते हैं। ओके, तो इतनी सारी लिविंग स्पीशीज़ आपके अगल बगल होती है। इसी वैरायटी को बोलते हैं डाइवर्सिटी। ओके, तो हमारा जो चैप्टर है उसका नाम है डाइवर्सिटी in living organisms. तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स तो आपको क्लियर है क्या होते हैं, जिनमें लाइफ होती है, जो ज़िंदा रहते हैं वो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं। चाहे वो एक बहुत ही छोटा सा बैक्टीरिया हो जो सिर्फ माइक्रोस्कोप से देखा जा सकता है, या फिर एक ब्लू व्हेल हो जो कि 30 मीटर तक लंबी हो सकती है। तो आप देख सकते हैं कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो कितने ज़्यादा डाइवर्स हैं। डाइवर्स का मतलब उनमें इतनी सारी वैरायटी पाई जाती है। ओके, लिविंग ऑर्गेनिजम्स में बहुत सारी वैरायटी होती है। ओके, वो हम अपने अगल बगल देख सकते हैं बहुत आराम से। ओके, इतने सारे अलग अलग तरीके के पेड़ हैं, इतने सारे अलग अलग तरीके के जानवर हैं, ये सब जो हैं ये डाइवर्सिटी का पार्ट है। ओके, मैं एग्जांपल देता हूँ। आप जब स्कूल जाते थे कुछ दिन पहले, लॉकडाउन से पहले, तो आपके क्लास में जो आपके फ्रेंड्स होते थे या आपके क्लासमेट्स होते थे, क्या वो सारे सेम हाइट के होते थे जितनी आपकी हाइट है? नहीं, ऐसा नहीं होता था। क्या वो उनका कलर जो था वो सेम जैसा आपका कलर है वैसा ही था? नहीं। क्या उनकी आँख नाक जो बनावट है चेहरे की वो आपके जैसी थी? नहीं। तो जब आपस में इतनी सारी डिसिमिलैरिटीज़ हैं, यानी असमानताएँ हैं आपस में इतनी सारी, तो आप सोच के देखिए कि इस दुनिया में, इस अर्थ में कितनी ज़्यादा ऐसे लिविंग थिंग्स होंगे जो एक दूसरे से पूरी तरह से अलग हैं और हमें उन सबको पढ़ना पड़ता है। ओके, लगभग 20 लाख स्पीशीज़ हैं दुनिया में।
सॉरी ट्वेंटी मिलियन स्पीशीज़ हैं। ट्वेंटी मिलियन का मतलब हो गया दो करोड़ के आसपास। ओके सो दो करोड़ स्पीशीज़ में से आप खुद सोच लीजिए कि कितनी आपने देखी हैं और कितनी आपने नहीं देखी हैं। ओके तो हमने उसका बहुत छोटा सा हिस्सा देख रखा है। ओके तो हमारा इंडिया ऑल्दो एक मेगा डाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है। मेगा डाइवर्सिटी हॉटस्पॉट का मतलब यहाँ दुनिया भर की वैरायटी पाई जाती है। इतने जानवर और पेड़ बहुत कम जगह मिलते हैं जितने इंडिया में मिलते हैं। इंडिया में कुछ ऐसे जानवर मिलते हैं जो और कहीं नहीं मिलते, जैसे बंगाल टाइगर हो गया, ओके, जैसे स्नो लेपर्ड हो गया लद्दाख में, ओके, और भी ऐसे किंग कोबरा हो गया साउथ में, केरला में, तमिलनाडु के जो रेन फॉरेस्ट है वहाँ पर पाया जाता है, ओके। तो उन ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में इतनी सारी पेड़ों की वैरायटियाँ हैं, इतने सारे जीव जंतु हैं, उनकी इतनी सारी वैरायटियाँ हैं, वो सब मिलकर पूरी अर्थ की जितनी वैरायटियाँ हैं वो सब मिलकर डाइवर्सिटी बनाते हैं, ओके। तो हमको ये पढ़ना है इस चैप्टर में कि living organisms, जो ऑर्गेनिज्म ज़िंदा हैं, उनकी कितनी ज़्यादा वैरायटी है और उस वैरायटी को हमको अलग-अलग ग्रुप में बांट कर स्टडी करना है, ओके। तो एक छोटे से एग्जाम्पल से मैं आपको समझा देता हूँ कि कैसे हम उनको अलग-अलग ग्रुप में बांटेंगे। जैसे हम इंसान हैं तो हमारा एक ग्रुप है, हम कहलाते हैं क्या, ह्यूमन बींग्स या होमोसेपियंस बोलते हैं हमको, ठीक है। अब डॉग्स का एक अलग ग्रुप चलता है, कैट्स का एक अलग ग्रुप चलता है, काऊ का एक अलग ग्रुप चलता है, बफेलो का एक अलग ग्रुप चलता है। तो अलग-अलग जो लिविंग थिंग्स हैं, अलग-अलग जानवरों का अलग-अलग ग्रुप चलता है, ओके। तो उनको किस बेसिस पे बांटा गया है? सबसे पहले तो जो आधार था बांटने का सबसे पहले वो एरिस्टोटल ने बताया था कि तीन ही तो जगह हैं जहाँ पर अर्थ में living organism प्रेजेंट है। वो तीन जगह क्या होती हैं? धरती, आकाश और पानी, ओके। तो लैंड, वाटर और एयर, इन तीनों में living organism प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब इन तीनों के बेसिस पे एरिस्टोटल ने, एरिस्टोटल एक साइंटिस्ट था, उन्होंने इन तीनों जगहों के बेसिस पे डिवाइड कर दिया था कि जो ऑर्गेनिज्म ज़मीन में रहते हैं उनका एक ग्रुप बना दो, जो एयर में रहते हैं उनका एक ग्रुप बना दो, जो वाटर में रहते हैं उनका एक ग्रुप बना दो। लेकिन कुछ समय तक ये समझने के लिए तो ठीक था, आपको भी सुनकर अच्छा लग रहा होगा कि बढ़िया इसने ग्रुप में बांटा है, बट बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा था इस ग्रुपिज्म से। कैसे? अब लैंड में आप देखिए रेंगने वाले जानवर भी रहते हैं, दो पैरों पे चलने वाले जानवर भी रहते हैं, चल, चार पैरों वाले जानवर भी रहते हैं, जिनके पैर नहीं होते वो भी रहते हैं। तो इन सबको एक साथ पढ़ना बहुत डिफ़िकल्ट है। ओके, इन सबको इनकी सिमिलैरिटीज़ और डिसिमिलैरिटीज़ के आस्पेक्ट में अगर हम पढ़ेंगे, इनकी सिमिलैरिटीज़ और डिसिमिलैरिटीज़ को लेकर अगर हम पढ़ेंगे तो हमको ग्रुप बनाने में आसानी होगी, ना कि इस बेसिस पे कि ये लैंड में रहते हैं, एयर में रहते हैं, वाटर में। वाटर में ही इतने सारे ऑर्गेनिज्म होते हैं, इतने सारे लिविंग थिंग्स होते हैं कि आ, मतलब हम काउंट नहीं कर सकते। ओके, तो ये जो डिवीज़न था एरिस्टोटल का, ये पूरी तरह से फेल हो गया, क्योंकि ये जस्टिफाई नहीं कर पाया उस चीज़ को कि इतने सारे जो डाइवर्स अलग अलग वैरायटी के जो living organism है वो कैसे एक साथ लैंड में रह सकते हैं। इनको कुछ अलग ग्रुप में तो बांटना होगा। जैसे हम इंसानों का ग्रुप अलग है, कैट्स का अलग है, डॉग का अलग है, फिशेस का अलग है। ओके, तो उसी तरह के, क्योंकि ये ये हमारा ग्रुप कैसे बांटा गया, कैट्स का, डॉग का, इंसानों का, हम लोगों का ग्रुप कैसे बांटा गया, हम लोगों का ग्रुप बांटा गया हमारी सिमिलैरिटीज़ और डिसिमिलैरिटीज़ के बेसिस पे। कैसे? जितने भी इंसान होते हैं सबके दो पैर होते हैं, दो हाथ होते हैं, दोनों पैरों पे चलते हैं, दिमाग होता है सोचने के लिए। ये कुछ ऐसे कैरेक्टरिस्टिक बता रहा हूँ मैं जिनके बेसिस पे डिवीज़न किया जाता है रियल में। ओके, वहीं अगर हम गुड डॉग्स की बात करें तो वो चार पैरों पे चलते हैं, वो भौंकते हैं, ठीक है, तो उस बेसिस पे उनका ग्रुप अलग बना दिया गया कि चार पैरों पर चलने वाले भौंकने वालों का ग्रुप जो है वो डॉग्स का होगा। ठीक है, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ आपको। ओके, ऐसे कैट्स का ग्रुप बना दिया गया जो चार पैरों पे चलते हैं, म्याऊं करते हैं, चूहों को खाते हैं, उनका एक ग्रुप बना दिया गया, वो कैट्स हो गए। ठीक है, फिशेस का एक ग्रुप बना दिया गया जो स्विम करते हैं, ओके, अंडे देते हैं पानी में ही, पानी में ही पूरा जीवन बिता देते हैं, वो फिशेस का ग्रुप हो गया। तो ऐसे ऐसे हर एक जानवर को, हर एक जानवर की वैरायटी को, हर एक जानवर को नहीं, हर एक जानवर की वैरायटी को, मतलब पूरी की पूरी उसकी कौम को, पूरी की पूरी स्पीशीज़ को एक ग्रुप में डाल दिया जाता है। ठीक है, इस तरह से कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे, कैरेक्टरिस्टिक मतलब कुछ ऐसी पहचान जिसके बेसिस पे वो दूसरे जानवरों से अलग है। अब देखिए, जैसे हम हैं ह्यूमन बींग्स, ओके, हमसे थोड़ा सा ज़्यादा अलग है कौन? चिंपैंजीज और ओरेंगुटैंस। उनका भी दिमाग हमारे जैसा तेज होता है, बस कुछ डिफरेंसेस हैं, जैसे वो बात नहीं कर सकते हमारी तरह, कम्युनिकेट नहीं कर सकते हमारी तरह, जैसे हम बोल के कुछ भी चीज़ कन्वे कर सकते हैं। उनके पूरे शरीर में बाल होते हैं। ओके, तो कुछ ऐसे कैरेक्टरिस्टिक हैं जो हमको उनसे थोड़ा सा अलग बना देते हैं, ओके। लेकिन सबसे नज़दीकी हमारे जो एक तरह से बोलें, सबसे नज़दीकी जो एनिमल्स हैं वो कौन से हो गए? यही चिंपैंजीज और ओरेंगुटैंस और गोरिल्लाज वगैरह, इनको प्राइमेट्स बोलते हैं, ओके। तो ये प्राइमेट्स जो हो गए या एप्स, एप्स जो हो गए, ये सबसे नज़दीकी हैं हमारे, सबसे क्लोजली रिसेंबल करते हैं हमको ये, सबसे ज़्यादा एकदम मतलब क्या बोलेंगे उसको, रिलेटेबल हैं हम लोगों से ये, ठीक है। फिर उसके बाद मंकीज़ का नंबर आता है, जो मंकी होते हैं वो उसके बाद एप्स के बाद मंकीज़ हमसे रिलेटेबल हैं, ठीक है। फिर मंकीज़ के बाद फिर चार पैरों वाले जानवर जो हैं, ओके। फिर ऐसे ऐसे करके ये पूरी जो ग्रुप है वो चलता जाता है। तो डिवीज़न ऑफ क्लासिफिकेशन होता है एक, उसका मैं आपको पूरा चेन बता देता हूँ एक। वो होता है सबसे छोटा जो ग्रुप होता है वो होता है स्पीशीज़, ठीक है। फिर उससे बड़ा ग्रुप जिसमें बहुत सारी स्पीशीज़ आ जाती हैं वो होता है जीनस, ओके। फिर उसके बाद फैमिली, फैमिली में बहुत सारे जीनस आ जाते हैं, ओके। फिर आता है ऑर्डर, ओके, उसमें बहुत सारी फैमिलीज़ आ जाती हैं, ओके। फैमिलीज़ मतलब हम लोगों की फैमिलीज़ नहीं, वो एनिमल्स की फैमिलीज़ होती हैं अलग-अलग, ठीक है। फिर आ जाती है क्लास, उसमें बहुत सारी ऑर्डर आ जाते हैं, ओके। फिर आ जाता है डिवीज़न जिसमें बहुत सारी क्लासेस आ जाती हैं। फिर आ जाता है किंगडम, वो सबसे बड़ा होता है। किंगडम के मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, शायद आपके दिमाग में क्लियर हो जाए। किंगडम प्लांटेई मतलब जिसमें सारे प्लांट्स आएंगे, ठीक है। अब वो चाहे छोटा सा पौधा हो यानी घास हो, या फिर बहुत ही बड़ा सा सिकोया का ट्री हो या पीपल का ट्री हो, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। वो सारे के सारे प्लांट्स जो हैं वो एक ही ग्रुप, एक ही किंगडम में डाले गए हैं। उस किंगडम का नाम है किंगडम प्लांटेई। ऐसे सारे एनिमल्स, चाहे वो एक छोटा सा चूहा हो या फिर इंसान हो, ओके, तो वो सब एक ग्रुप में डाल दिए गए हैं, उनका नाम है एनिमल्स, किंगडम एनिमेलिया, ओके। फिर उसके बाद दो और हैं, ठीक है, जैसे किंगडम प्लांटे हो गया, किंगडम एनिमेलिया हो गया, वैसे किंगडम रेप्टीलिया होता है, ओके, जिसमें सारे रेप्टाइल्स आ जाते हैं। फिर किंगडम एव्स होता है, एव्स में सारे बर्ड्स आ जाते हैं, ओके। फिर किंगडम एम्फी एम्फीबिया होता है, जिसमें सारे एम्फीबियंस आ जाते हैं, ठीक है। तो ये पांच किंगडम जो हैं वो इम्पॉर्टेंट है हमारी स्टडी के लिए, तो ये हम आगे पढ़ेंगे, ओके।
तो इस लेक्चर की शुरुआत मैंने इंट्रोडक्शन से की है। अब देखते हैं इस चैप्टर में एनसीईआरटी ने क्या लिखा हुआ है, हम उसको पढ़ने की और समझने की कोशिश करते हैं क्योंकि वो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। Okay, have you ever thought of the multitude of life forms that surround us? क्या आपने कभी सोचा है कि कितने सारे लिविंग थिंग्स हैं जो हमारे अगल बगल रहते हैं? Each organism is different from the other to a lesser और अ ग्रेटर एक्सटेंट। हर एक ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से अलग है, भले ही वो थोड़ा ही अलग हो या फिर बहुत ज़्यादा अलग हो, लेकिन एक दूसरे से अलग है। जैसे एक डॉग हमसे अलग है कहीं ज़्यादा, ओके, एक मंकी जो है हमसे अलग तो है लेकिन काफ़ी सिमिलर है, ओके, तो मतलब थोड़ा सा अलग है, लेकिन बहुत ज़्यादा अलग कौन सा हो गया? एक डॉग हो गया या एक फ़िश हो गया। Okay, for instance consider yourself and a friend. आप एक एग्जांपल से देखिए, आप खुद को और अपने एक दोस्त को कंपेयर करिए। जैसा कि मैं बता रहा था, क्या आप दोनों की हाइट सेम है? नहीं। आपकी नाक जो है आप दोनों की एक जैसी दिखती है? नहीं। क्या आपके दोस्त का जो हाथ का साइज़ है वो आपके हाथ के साइज़ के बराबर है? नहीं। ओके, तो ये सारी डिसिमिलैरिटीज़ आप दोनों के अंदर आ गई, जबकि आप दोनों इंसान हैं। ओके, फिर भी इतनी डिसिमिलैरिटीज़ आ गई, तो सोचिए इस दुनिया में जो 20 मिलियन स्पीशीज़ हैं उसमें से कितनी डिसिमिलैरिटीज़ होंगी आपस में। Okay, however if we were to compare ourself and our friends with a monkey, ठीक है, अगर हम और हमारे दोस्त जो हैं, हम लोग आपस में एक दूसरे को कंपेयर करें मंकियों के एक ग्रुप से कि जो बंदर हैं वो हमसे कैसे अलग हैं, तो हमें साफ समझ में आएगा वो हमसे काफ़ी अलग हैं। एक तो पहली बात, वो पेड़ों पे रहते हैं, चार पैरों पे मोस्टली चलते हैं, दो पैरों पे बहुत कम चलते हैं, उनकी पूंछ होती है लंबी सी। तो कई ऐसी डिसिमिलैरिटीज़ हैं जो इंसानों में नहीं है। ओके, मतलब इंसानों में वो डिसिमिलैरिटी जो है वो कंटिन्यू होती। ओके, तो जैसे बंदर हमसे काफ़ी अलग हैं, लेकिन हम तो आपस में, पहले हम आपस में अलग थे, लेकिन अगर हम कंपेयर करें बंदरों के ग्रुप से तो हम ऐसा बोलेंगे कि यार हम तो एक हैं, यानी हम, मैं और मेरा दोस्त जो है वो एक हैं, हम एक ही जैसे हैं, लेकिन बंदर हमसे अलग हैं। ठीक है, बट अगर मैं बोलूँ आप खुद को, बंदर को और एक गाय को कंपेयर करिए, तो आप बोलेंगे यार हम और बंदर तो कम से कम काफ़ी हद तक एक जैसे हैं। ओके, लेकिन गाय तो हमसे काफ़ी अलग हो गई। ओके, तो आप और बंदर जो है वो एक ग्रुप में आ जाएँगे, हम लोग और बंदर जो है वो एक ग्रुप में आ जाएँगे और गाय हमसे अलग ग्रुप में चली जाएगी। तो आप देख पा रहे हैं कि कैसे पहले आपके और आपके दोस्त में डिसिमिलैरिटी थी, लेकिन जब हमने कंपेयर किया बंदर से तो हमने बोला कि हम आपस में तो एक जैसे हैं, मैं और मेरा दोस्त आपस में एक जैसे हैं, बट हम बंदरों से अलग हैं। वहीं जब गाय से कंपैरिजन हुआ तो हम बोले हम और बंदर एक जैसे हैं, लेकिन गाय हमसे काफ़ी अलग है। ओके, तो ऐसे ऐसे करके सिमिलरिटीज़ और डिसिमिलरिटीज़ बढ़ती जाती हैं, तो वो हम इस चैप्टर में आगे पढ़ेंगे। मैं आशा करता हूँ आप लोगों को मैं ठीक समझा पा रहा हूँ, और अगर नहीं समझा पा रहा हूँ तो प्लीज़ डाउट्स में पूछिएगा जो आपको समझ में नहीं आए। Okay, obviously we and our friends have a lot in common. हम और हमारे दोस्तों में बहुत सारी चीज़ें कॉमन होती है। When we compare ourselves with monkey, जब हम खुद को एक बंदर से कंपेयर करते हैं, ओके, तो हमें ये लगता है कि हमारे और हमारे दोस्त में बंदरों से तो ज़्यादा ही सिमिलरिटी है, मतलब हम और हमारा दोस्त एक हैं, बंदर अलग है। ओके, लेकिन अभी तक क्या था, मैं और मेरा दोस्त कहाँ अलग हैं, अलग अलग तो हैं, उसकी नाक मेरे जैसी नहीं है, ऐसा ऐसा करके बहुत सारी चीज़ें थी। Okay, we would then think that the monkey has a lot more in common with us than a cow. बंदर में बहुत सारी कॉमन चीज़ें हैं जो हम में भी पाई जाती हैं। ओके, अब एक्टिविटी 7.1 में क्या लिखा हुआ है, we have heard of the desi and Jersey cows. आपने देसी गाय और जर्सी गाय के बारे में सुना होगा। जो देसी गाय है वो क्या जर्सी गाय जैसी दिखती है? नहीं। सारी जो देसी गाय हैं वो एक जैसी दिखती हैं? नहीं। Will, will we be able to identify a Jersey cow in a crowd of desi cows and don't look like each other, that don't look like each other? बिल्कुल हम आइडेंटिफाई कर लेंगे क्योंकि काफ़ी डिफरेंस है। What is the basis of our identification? कुछ कैरेक्टर्स होते हैं, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स ऐसे होते हैं जो बेसिस होते हैं, यानी जो आधार होते हैं क्लासिफिकेशन का, आइडेंटिफिकेशन का बेसिकली। ओके, कि हम कैसे पहचान पाएँगे कि कैसे जर्सी गाय जो है वो नॉर्मल जो अपनी देसी गाय है उनसे अलग है। क्या देखेंगे, वो, अ, जो देसी गाय है वो छोटी होती है साइज़ में, जर्सी गाय बड़ी होती है। जर्सी गाय की सींग ज़्यादा बड़ी नहीं होती, देसी गाय की सींग बड़ी होती है। ओके, तो ऐसे ऐसे करके कुछ, अ, आइडेंटिफाइंग थिंग्स होंगी जिनके बेसिस पे हम देख पाएँगे कि कैसे जर्सी गाय देसी गाय से अलग है। Okay, in this activity we had to decide which characteristic were more important in forming the desired category. इस एक्टिविटी में हम ये देखेंगे कि कौन से ऐसी चीज़ें थी जो हमने गौर की जिसको देसी गाय से, अ, जर्सी गाय को अलग बनाया, जिसने ऐसी कौन सी ऐसी चीज़ें हमने देखी जो जर्सी गाय में थी लेकिन देसी गाय में नहीं थी, या देसी गाय में थी और जर्सी गाय में नहीं थी। ठीक है, उन्हीं चीज़ों को बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स या कैरेक्टर्स। ठीक है, hence we were also deciding which characteristics should be ignore. और हम ये भी डिसाइड कर रहे थे कि कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स को इग्नोर करना चाहिए, जो सेम होंगे उनको इग्नोर कर दिया जाएगा। जैसे अगर हम बोलें कि देसी गाय के चार पैर होते हैं तो वो तो जर्सी गाय के भी होते हैं, तो दोनों का कैरेक्टरिस्टिक सेम हो गया, उस कैरेक्टरिस्टिक को हमने इग्नोर कर दिया। Okay, तो हमने जो डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक थे, मतलब जो दोनों में असमानताएँ थी, डिफरेंस था, उन कैरेक्टरिस्टिक को पिक किया। Now think of all the different forms in which life occur on earth. अब सारे अलग अलग फॉर्म्स को सोचिए जिसमें लाइफ अर्थ में होती। On one hand we have a microscopic bacteria of a few milli micrometer in size. एक तरफ हम देखते हैं एक छोटा सा बैक्टीरिया है जो कि एक माइक्रोमीटर का है, छोटा सा है, बहुत सूक्ष्म है। While on the other hand we have blue whale. वहीं दूसरे एंड पे हम देखें तो ब्लू व्हेल इतनी बड़ी होती है, तीस मीटर की होती है। हम तो दो मीटर से भी कम होते हैं हाइट में। एक फुली ग्रोन मैन जो होता है वो दो मीटर से भी कम होता है एवरेज, ओके। लेकिन ब्लू व्हेल देखिए थर्टी मीटर्स, समझ रहे हैं, हमसे पंद्रह गुना ज़्यादा, okay, and hundred metres respectively. जो रेडवुड ट्री होते हैं वो हंड्रेड हंड्रेड मीटर्स के होते हैं, एक फुटबॉल ग्राउंड के बराबर, इतना बड़ा पेड़ आप सोच सकते हैं, ओके। लेकिन होते हैं एक छोटे से घास से लेकर रेडवुड ट्री का आप देख सकते हैं, रेडवुड का ट्री कितना बड़ा होता है, उसकी हाइट होती है हंड्रेड मीटर, ओके। दस रेडवुड ट्री मिला लें तो एक किलोमीटर हो जाएगा, इतना इतना हाइट होता है उसका, okay. Some pine trees live. अब यहाँ पर हम देखिए, पहले हमने क्या देखा, हाइट का डिफरेंस देखा, साइज़ का देखा अभी, है ना। एक कैरेक्टरिस्टिक अभी हमने क्या पकड़ा, हाइट। क्या देखा हमने, हमारी हाइट जो थी वो दो मीटर से कम थी, लेकिन ब्लू व्हेल की कितनी थी, थर्टी मीटर्स, ओके। वैसे ही एक छोटी सी ग्रास की हाइट कुछ सेंटीमीटर होती है, वहीं रेडवुड ट्री की हाइट कितनी हो रही थी, हंड्रेड मीटर्स हो रही थी। तो आप देख सकते हैं पहला हमने क्लासिफिकेशन क्या लिया, साइज़ या हाइट का, ठीक है। अब अगला कैरेक्टरिस्टिक हम क्या लेते हैं, अगला कैरेक्टरिस्टिक हम लेते हैं कि कुछ कीड़े मकोड़े होते हैं, जैसे मच्छर, मच्छर कुछ दिन तक ज़िंदा रह पाता है, मच-, मक्खियाँ कुछ हफ्तों तक ज़िंदा रह पाती हैं, लेकिन हम इंसान सत्तर साल तक ज़िंदा रह लेते हैं। एक डॉग को देखें तो चौदह से पंद्रह साल ज़िंदा रहता है, वो कभी-कभी बीस साल तक भी ज़िंदा रह लेता है, ओके। एक हम, अ, अगर, अ, टॉर्टोइस को देखें तो वो हंड्रेड ईयर्स से भी ऊपर ज़िंदा रह लेता है, ओके। तो आप देख सकते हैं कि दूसरा जो हमने कैरेक्टर चुना है वो है क्या, एज या लाइफ स्पैन बोलते हैं इसको। कैसे एक living organism जो अर्थ में है वो सिर्फ कुछ दिन ज़िंदा रहता है जैसे मच्छर, और कैसे एक living organism टॉर्टोइज जो है वो सौ से सौ साल से भी ऊपर तक ज़िंदा रहता है, ओके। तो यहाँ पर वही लिखा हुआ है कि सम पाइन ट्रीज़, कुछ जो पाइन होता है, पाइन मतलब चीड़, पाइन के जो पेड़ होते हैं ये, अ, हिली एरियाज़ में, हिमालयन रीजन में ज़्यादा पाए जाते हैं। तो कुछ पाइन के पेड़ होते हैं वो हज़ारों साल तक ज़िंदा रहते हैं, लेकिन कुछ इंसेक्ट्स होते हैं जैसे मच्छर वगैरह वो कुछ दिन में मर जाते हैं। Life span also ranges from colourless और even transparent worms to brightly coloured birds and flowers. तो दो कैरेक्टरिस्टिक अभी हमने पढ़े, कौन कौन से, एक हाइट या साइज़ और दूसरा कैरेक्टरिस्टिक हमने पढ़ा क्या? लाइफ स्पैन अब तीसरा कैरेक्टरिस्टिक हम देखते हैं। तीसरा कैरेक्टरिस्टिक है कलर। आप देखेंगे कुछ ऑर्गेनिज्म बिल्कुल डल कलर के होते हैं, जैसे क्रोकोडाइल देख लीजिए आप, एलिफेंट देख लीजिए, एकदम ग्रे कलर का गंदा सा मटमैला टाइप का कलर होता है। वहीं कुछ कितने ब्राइटली कलर्ड होते हैं, जैसे पैरट देख लीजिए आप, पीकॉक देख लीजिए, कितने अच्छे अच्छे कलर्स होते हैं, बटरफ्लाइज देख लीजिए। तो आप देख सकते हैं कि ये कुछ ऐसे कैरेक्टरिस्टिक हैं जिनके बेसिस पे ग्रुप्स को बांटा जाता है। ओके, यही एक कैरेक्टरिस्टिक हैं कुछ जिनके बेसिस पे ग्रुप्स को बांटा जाता है। दिस बीविल्डरिंग यानी बहुत शानदार वाइल्ड वैरायटी जो है लाइफ की हमारे अगल बगल, वो करोड़ों साल से इवॉल्व हुई है। एक दो दिन में नहीं बन गई है वो, या कुछ महीनों कुछ सालों में नहीं बन गई, करोड़ों साल लग गए हैं इतनी वैरायटी हासिल करने में अर्थ को। ओके, पहले अर्थ में ऐसा माना जाता है, एक थ्योरी ऑफ पैनस्पर्मिया पढ़ी जाती है, उस थ्योरी में ये लिखा है कि जो लाइफ का शुरुआत है, लाइफ की शुरुआत एक सेल से हुई थी और वो प्रॉपर सेल भी नहीं था, कुछ केमिकल्स थे जैसे carbon dioxide, hydrogen, oxygen, okay, methane, तो ये सब कुछ केमिकल मिला के एक छोटा सा ऑर्गेनिज्म बन गया था। अर्थ के टेम्परेचर और प्रेशर के अकॉर्डिंग एक छोटा सा बैक्टीरिया जैसा जानवर बन गया था। उस बैक्टीरिया जैसे जानवर से फिर थोड़ा और एडवांस जानवर बना, जैसे प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ के बाद बना क्या, फंगस जैसा कोई जानवर बना। फिर धीरे धीरे क्या प्लांट्स बनने लगे, छोटे छोटे पौधे बनने लगे। फिर पौधों से क्या बना, धीरे धीरे करके कुछ पानी में रेंगने वाली चीज़ें बनने लगी, ठीक है, तो थोड़े थोड़े एनिमल्स बनने लगे वाटर वाले। फिर वाटर वाले एनिमल्स से कुछ लैंड वाले एनिमल्स बनने लगे। तो ऐसे ऐसे धीरे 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 करके करोड़ों साल तक जब एवोल्यूशन हुआ है, तो करोड़ों साल तक एवोल्यूशन होने के बाद आज जो हम अगल बगल अपने living organism देख पाते हैं वो आए हैं। Okay, so we cannot look at them one by one, हम एक के बाद एक उनको स्टडी नहीं कर सकते। Instead we look for similarities among the organism, हम सिमिलरिटीज़ देखते हैं, उन, उन सिमिलरिटीज़ के बेसिस पे ग्रुप बना देते हैं, ठीक है, which will allow us to put into different classes. अब वो सिमिलरिटीज़ हमें क्या मदद करेंगी कि अलग-अलग ऑर्गेनिज्म को अलग-अलग क्लासेस में रख दिया जाए या अलग-अलग ग्रुप्स में रख दिया जाए, and then study different cases और ग्रुप्स एज अ होल। और फिर हम अलग-अलग केसेस को स्टडी करें या ग्रुप्स को स्टडी करें एक साथ, ठीक है। In order to make relevant groups to study, अगर हमको पढ़ने के लिए एक रेलेवेंट ग्रुप बनाना है, एक प्रॉपर ग्रुप बनाना है जो हम पढ़ सकें, तो we need to decide which characteristic decide more fundamental differences among organism. हमें ऐसे कैरेक्टरिस्टिक चुनने होंगे अगर हमको आसानी चाहिए पढ़ने में या डिवाइड करने में ऑर्गेनिजम्स को, तो हमको ऐसे कैरेक्टरिस्टिक चूज़ करने होंगे जो बहुत ज़्यादा अलग हैं एक दूसरे के। हम सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक चूज़ नहीं कर सकते। ओके, सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक सपोज आपने चूज़ कर लिया कि सारे दो पैरों वाले जानवरों को चलने, जो जो दो पैरों वाले जानवर होते हैं, दो पैरों पे जो चलते हैं, उनको एक ग्रुप में डाल दिया जाए, तो कुछ एप्स भी आ जाएँगे, चिंपांजीज वगैरह भी आ जाएँगे, इंसान भी आ जाएँगे, बियर भी आ जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे जानवर आ जाएँगे जो दो पैरों पे चलते हैं। तो हमें ये नहीं चाहिए, हमें ये चाहिए कि कौन से ऐसे जानवर हैं जो बोल सकते हैं, वो सिर्फ इंसान है, तो इंसानों को पूरा ग्रुप अलग बनाओ। तो हमने एक अलग चीज़ देखी जो और किसी में नहीं मिली, ठीक है, एकदम डिफरेंट चीज़ थी। तो उसी डिफरेंट चीज़ के बेसिस पे हमने, उसी डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक के बेसिस पे हमने ग्रुप बनाने, okay. Within each group smaller sub groups will be decided by less important characteristic. Her group के अंदर एक छोटा सब ग्रुप होगा जिसमें और कम कैरेक्टरिस्टिक होंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं क्लासिफिकेशन का बेसिस क्या होता है, यानी आधार क्या होता है। Attempts at classifying living things into groups. बहुत सारे अटेम्प्ट किए गए हैं लिविंग थिंग्स को ग्रुप में बांटने के, लेकिन ज़्यादातर अटेम्प्ट सक्सेसफुल नहीं हुए। हम देख लेते हैं क्या क्या अटेम्प्ट्स किए गए और कौन से अटेम्प्ट सक्सेसफुल हुए। ओके, एक ग्रीक थिंकर था, मतलब ग्रीस का, ग्रीस एक जगह है जिसकी कैपिटल एथेंस है, जहाँ पर पहले ओलंपिक हुए थे। तो उस जगह पर एक साइंटिस्ट पैदा हुआ था जिसका नाम है एरिस्टोटल। ओके, ये एक बहुत तगड़ा फिलोसफर भी है। इसकी फ़िलॉसफी को यूपीएससी वाले, जो आईएएस पीसीएस वाले जो अधिकारी होते हैं, जो एसपी कलेक्टर होते हैं, वो पढ़ते हैं इनकी थिंकिंग को, एरिस्टोटल की। खैर उससे अपन को मतलब नहीं है अभी। तो ग्रीक थिंकर थे एरिस्टोटल जो थे, इन्होंने क्लासीफाई किया था एनिमल्स को किस बेसिस पर, जहाँ वो रहते थे। जैसे जो लैंड में रहने वाले एनिमल्स हैं उनको अलग कर दिया, जो वाटर में रहने वाले हैं उनको अलग कर दिया, जो एयर में रहने वाले हैं उनको अलग कर दिया और ग्रुप बना दिया। ठीक है, तो हम देखते हैं कि आ, कैसे इन्होंने अलग किया। This is a very simple way of looking at life. ये बहुत ही सिंपल तरीका हो गया, लोगों को पसंद भी आया, बट ये सक्सेसफुल नहीं था। बट मिसलीडिंग टू, मिसलीडिंग मतलब बेवकूफ़ बनाने वाला तरीका था ये, क्योंकि इतने सारे ऑर्गेनिज्म लैंड में रहते हैं, एक दूसरे से इतने अलग हैं, आप कैसे उन सबको एक साथ रख सकते हैं। Okay, for example animals that live in the sea includes corals, whales, octopuses, starfish and sharks. अब देख सकते हैं आप जो वाटर में एनिमल्स रहते हैं या सी में रहते हैं, एक दूसरे से कितने अलग होते हैं। कोरल्स, कोरल्स मतलब शैवाल, एक तरह से प्लांट्स होते हैं ये, कहाँ के, वाटर के, यानी ओशंस वगैरह में पाए जाते हैं। वेल्स, वेल्स जो हैं वो मैमल्स होते हैं। कितनी बड़ी वेल जो होती है वो सबसे बड़ा मैमल होता है वेल फिशेज नहीं है, पहले मैं आपको बता दूँ, ओके, वेल फिश नहीं होती, ऑल्दो फिश जैसी दिखती है लेकिन वेल मैमल है, क्योंकि ये डायरेक्ट बच्चे को जन्म देती है, ये अंडे नहीं देती, ठीक है, इसीलिए वेल क्या है, मैमल है, ओके। ऑक्टोपसेस, ऑक्टोपस देखिए आठ हाथ होते हैं उसके, ऑक्टो मतलब आठ होता है, ओके। ऑक्टोपस कितना अलग है। स्टार फिश, स्टार फिश जो है स्टार जैसी दिखती है, ओके। शार्क्स, शार्क सबसे ज़्यादा बड़ी मछली है, एक वेल शार्क होती है वो सबसे ज़्यादा बड़ी मछली होती है, ओके। वी कैन, तो आप देख सकते हैं कि कितने ये सारे जानवर पानी में रहते हैं बट एक दूसरे से कितने ज़्यादा अलग हैं, ओके। तो हम कैसे इन सबको एक साथ रख सकते हैं? We can immediately see that these are very different from each other in numerous ways, बहुत सारे तरीकों में एक दूसरे से अलग हैं। इनफैक्ट सिर्फ एक चीज़ है जो कॉमन है इनमें, क्या? कि ये पानी में रह पाते हैं, ये सब पानी में रहते हैं, सिर्फ यही चीज़ कॉमन है, बाकी सारी चीज़ें अलग हैं इनमें, okay. This is not an appropriate way of making groups of organism to study and think about. ये सही तरीका नहीं था ऑर्गेनिजम्स को ग्रुप में बनाने का, ओके, ये ग्रुप में बांटने का कि आप एक जो लैंड में रह रहे हैं उनको अलग कर दो, जो वाटर में रह रहे हैं उनको अलग ग्रुप बना दो, एयर में रहने वालों को अलग बना दो। बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होगा ऐसा करने से, ठीक है, क्योंकि आपने देखे कि वाटर में रहने वाले एनिमल्स को जब हमने चार पांच एनिमल्स को देखा तो वो चार पांच ही आपस में कितने ज़्यादा अलग थे, बिल्कुल नहीं मिलते थे। सिर्फ एक चीज़ थी कॉमन उनमें कि वो पानी में रह पाते थे, okay. We therefore need to decide which characteristic to be used as the basis of for making the broadest division. अब हमें डिसाइड करना है कि हम ऐसे कौन से कैरेक्टरिस्टिक चुनेंगे जो कि सबसे ज़्यादा डिवीजन कर सकें, यानी डिवाइड कर सकें ग्रुप्स को, ठीक है। तो ये सिमिलैरिटीज़ नहीं होनी चाहिए, डिसिमिलैरिटीज़ होनी चाहिए, okay. Then we will have to pick the next set of characteristic for making sub groups within these division. अब हमें अगला सेट कैरेक्टरिस्टिक का देखना पड़ेगा, वो सेट क्या है? The process of classification within each group can then continue using new characteristic H at each time. हर बार हमें नए नए कैरेक्टरिस्टिक लाने पड़ेंगे अलग अलग ग्रुप्स के लिए। बिफोर we go on, आगे बढ़ने से पहले we need to think about what is meant by characteristic. आगे बढ़ने से पहले हमें ये तो पता हो कि कैरेक्टरिस्टिक का मतलब क्या होता है, ओके। तो कैरेक्टरिस्टिक मतलब होता है कुछ ऐसे गुण जो कि एक जानवर को दूसरे जानवर से अलग बनाते हैं, ठीक है। When we are trying to classify a diverse group, जब हम एक बहुत बड़े ग्रुप को क्लासीफाई करने की कोशिश करते हैं, यानी उनको नाम देने की कोशिश करते हैं, we need to find ways in which some of them are similar enough to be thought of together. तो हमें ऐसे तरीके भी निकालने पड़ेंगे कि जो एक जैसे दिखते हैं उनको सबको साथ में रख दो। जैसे हम इंसान एक जैसे दिखते हैं, हमारा एक ग्रुप बना दिया, इनको इंसान बोला जाएगा या ह्यूमन बींग्स बोला जाएगा।
सारे डॉग्स लगभग एक जैसे दिखते हैं, उनका एक ग्रुप बना दिया। सारी कैट्स एक जैसी दिखती हैं, उनका एक ग्रुप बना दिया। ओके, तो ऐसे ऐसे करके जो सबसे ज़्यादा एक जैसे दिख रहे थे उन सबका एक एक ग्रुप बना दिया, ठीक है। लेकिन ये आपस में काफ़ी डिफरेंट है। जैसे हम इंसान अगर डॉग्स से कंपेयर करें तो कितना ज़्यादा डिफरेंस है। हम में जो कैरेक्टरिस्टिक है वो डॉग्स में नहीं है, जो डॉग्स में है वो हम में नहीं है। डॉग्स की सूंघने की शक्ति बहुत अच्छी होती है, ओके, हम में उतनी अच्छी सूंघने की या स्मेल करने की शक्ति नहीं होती, ओके। तो ऐसे बहुत से कैरेक्टरिस्टिक हैं जो उनमें हैं और हम में नहीं है, तो उन्हीं कैरेक्टरिस्टिक के बेसिस पे डिवीजन किया गया है। जो सब एक जैसे दिख रहे हैं उनको एक ग्रुप में डाल दिया, ठीक है, और अलग-अलग ग्रुप्स बना दिए, ठीक है। What we mean by a characteristic is a particular feature और अ पर्टिकुलर फंक्शन। कैरेक्टरिस्टिक मतलब क्या होता है, वो एक पर्टिकुलर फीचर होता है या पर्टिकुलर फंक्शन होता है जो सिर्फ उसी ल-, तरह के ग्रुप में मिलेगा। जैसे इंसानों में ही बोलने वाला कैरेक्टरिस्टिक मिलेगा और किसी आपको, अ, जानवर में नहीं मिलेगा, ओके। तो इंसानों के लिए वो एक पर्टिकुलर फंक्शन हो गया, पर्टिकुलर फीचर हो गया, ओके, जो इंसानों को बाकी ग्रुप से अलग बनाता है। That most of us have five fingers on each hand, thus is a characteristic. एक कैरेक्टरिस्टिक की यहाँ पर इन्होंने बात की है कि हम में पांच उंगलियाँ होती हैं एक हाथ में, ठीक है। हम दौड़ सकते हैं लेकिन एक जो बरगद का पेड़ है वो दौड़ नहीं सकता, ये भी एक कैरेक्टरिस्टिक है, ठीक है, जो जिस कैरेक्टरिस्टिक ने हमको बरगद के पेड़ से अलग बना दिया, okay. Now to understand how some characteristic are decided as being more fundamental than others. अब ये समझने के लिए कि कौन से कैरेक्टरिस्टिक ज़्यादा ज़रूरी हैं कौन से कम, हमें एक डिवीज़न क्रिएट करना होगा, एक दीवार क्रिएट करनी होगी, ठीक है। अगर आप देखें एक दीवार को बनाते समय जो स्टोन्स यूज़ किए जाते हैं वो अलग-अलग शेप और साइज़ के होते हैं। जो सबसे ऊपर दीवार में सबसे ऊपर जो स्टोन्स होते हैं, the stones at the top of the wall would not influence the choice of the stones at the come below them, that come below them. मतलब जो ऊपर प्रेजेंट होते हैं स्टोन्स, दीवार जब बनती है तो जो पत्थर ऊपर प्रेजेंट होते हैं वो, वो नहीं बताते कि, अ, कैसे बनानी है दीवार, जबकि जो नीचे प्रेजेंट होते हैं वो दीवार को मजबूती देते हैं, ओके। ऊपर वाले दीवार को मजबूती नहीं देते, नीचे जो बेस बनाया गया है वो दीवार को मजबूती देता है, ओके। तो उसी तरह जो हम बेस बनाएंगे डिवीजन का वो हमारे पूरे क्लासिफिकेशन को मजबूती देगा, ओके। तो गाइज मैं आज के लेक्चर को यहीं पर रेज्यूम करने जा रहा हूँ, सॉरी पॉज करने जा रहा हूँ। ओके, मैं रोकने जा रहा हूँ आज के लेक्चर को। अ, मैं ये चाहूँगा, प्लीज़ ये मेरी रिक्वेस्ट रहेगी आप सब लोगों से, जहाँ पर भी डाउट आए, जितना भी बड़ा डाउट हो, please don't hesitate, feel free to ask the doubt from me. कोई शर्म की बात नहीं है, प्लीज़ मेरे से डाउट्स पूछिए जहाँ पर आपको डाउट हो। बार बार मेरे लेक्चर्स को रिवाइज़ करिए और जितने भी टीचर्स हैं उनके लेक्चर को रिवाइज़ करते रहिए, ताकि जब स्कूल खुले तो आपका बेस बहुत अच्छा हो जाए। Okay, so that's all for now guys, thank you so much.